विश्व का आजिब मसाज पारलर भाग दोड में अक्सर हम अपनी जिन्गी की सुकुन खो देते हैं इसी सुकुन को पाने के लिए लोग नजाने क्या क्या जटन करते हैं मानसिक शांती और ठकावट को दूर करने के लिए लोग मसाज का सहरा लेते हैं मसाच से होने वाले फाइदों से हम महरूप नहीं है इसे हमें क्या-क्या फाइदा होता है ये लगबग हर किसी को पता है खूपशुरत लड़किया अपनी सुन्दरता को और अधिक निखारने के लिए भी यह तरीका अपनाती है लेकिन मसाच का एक और भी तरीका है जिसके बारे में सुनकर आप हैरत में पढ़ जाएँंगे अगर आपके सामने जयसा जैहरिला साप अ जाए तो आप क्या करेंगे जितनी जल्डी हो सके वहां से भाग जाना चाहेंगे जिस अजगर से दुनिया डरती है उस अजगर से लोका बौड़ी मसाज करवाते हैं मसाट सें ना पाए हाला कि इसका जहर निकाल दिया जाता है लेकिन फिर भी बिना किसी रिस्क के ये बिजनेस चलता है मसाज के लिए करीब 3 मीटर लंबा और 8 किलो वजन का अजगर का इस्तिमाल किया जाता है जो पेट और टांगों की मसाज करता है अजगर अपने शीकार को अच्छे से जहकर्ड लेता है और इसी कारण इसका इस्तिमाल मसाज के लिए किया जाता है PM से बॉड़ी पर पूरी आज़ादी से रेखते रहते हैं मसाज पार्लर में स्नेक्स से मसाज करा ही जाती है अजगर्स चाप आधि लड़की की बोड़ी पर छोड़ दिये जाते हैं जिसक अजिब दिखने वाले साप छोड़े जाते हैं स्नेक मसाज को लेकर बताया जाता है कि कस्टमर के पूरे शरीर में रेखते रहते हैं जिससे उनकी मसाज अपने आप ही हो जाती है इस दोरान कस्टमर भी आराम से लेटे रहते हैं उनके शरीर पर साप ऐसे वीचरण करते या चलते हैं कि मानोवे जंगल में आजादी से रेग रहे हैं इस अनोखी तरीके से मसाज को लेने वालों की कमी नहीं है अब ये तरीका काफी लोग प्रिय हो गया है लेकिन यदि आप ये मसाज लेने की सोच रहे हैं तो उससे पहले ये जानना भी जरूरी है कि साब बोड़ी पर रेखते रेखते कभी नाक में घुशने की कोशिश करते हैं तो कई पेट, हाथ, सीर, छाती को कसके जखड बना लेते हैं और जखड बनाते हुए ही रेखते हैं हालाकि इस मसाज का लाब उठा चुके लोग कहते हैं कि मसाज का ये तरीका शांदार है और इससे तनाव कुछी पलों में दूर हो जाता है जब ये बोड़ी पर चलते हैं तो ठंड़क महसूस होती है जिसे चीड़-चीड़ापन भी चला जाता है फिलिपिन्स के सेउ सीटी जू की संस्था को अगर कोई परियाटंग डोनेशन देता है तो उसे इस मसाज का लूप उठाने का मौका मिलेगा बताया जाता है साप का कूल वजन 250 किलो है चारो साप आपके बदन पर खास आपने बाजू पर म्यालिश करेंगे वे अपने शरीर पर रेगेंगे जू के मेनेजर ने बिजनेश को ध्यान में रखते हुए ए स्कीम निकाली है उन्हें उम्मिद है कि परियाटनों को एप पसंद आयेगा दोस्तो ये मसाज का एक मनोविग्नानिक कारण भी है कि अगर अजगर से मसाज कराते समय लोग के मन में डर बना रहता है कहीं ये काट ना ले लेकिन अजगर से मसाज कराने पर लोगों को एक मनोविगनानिक बल मिलता है उन्हें अपने डर से लडने की और डर पर काबू पाने की ताकात मिलती रहती है और वो डर धिरे-धिरे खत्म होने लगता है अब दोस्तों दुनिया के ऐसे ही कुछ अजीबो गरीब मसाज पालर के बारे में बताते है जो मसाज के अलग-अलग तरीकों को लेकर लोगों के आकरशन का केंद्रा बने हुए है नमबर एक पर है गोंगा मसाज जापान इंगलेंड जापन रूस में ऐसे मसाज पार्डर है जहाँ पर गोंगे से चेहरे की मसाज की जाती है इसके पिछे का कारण यह है कि गोंगे से निकलने वाले स्लाइम से चेहरे की जूरिया, काले, घेरे और दाग दब्बे दूर हो जाते है नमबर दो पर हाथी मसाज थाइलेंड यहाँ पर अनोखे अंदाज में भारी भर्खम हाथी से मसाज की जाती है यहाँ पर हाथी पेरों से लोगों की मसाज करते है इसी कारण लोग दूर दूर से हाथी के मसाज करवाने के लिए यहाँ आते है दुनिया के ऐसे बहुत देश है जहां पर स्पेशल तरीके से फिश मसाज बनाई गई है इसके लिए स्पेशल डॉक्टर फिश का नाम के मसलियों का इस्तिमाल किया जाता है इसके अलावा भी दुनिया में मसाच करने के लिए अलग-अलग चीज़े इस्तिमाल की जाती है दोस्तो अगर आप ऐसे मज़ेदार वीडियो पसंद करते हो तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और कॉमेंट अवश्य करे ताकि हम अगला वीडियो और अच्छा बना सके हम नए वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल सकती हुआश्य करेंगे